दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel में जिसका नाम है My Healthy India. और दोस्तों आज के इस वीडियो में यहां पर मैं आपसे बात करूंगा Patanjali के ashwagandharist के बारे में। तो रिसेंटली जब मैंने वीडियो बनाया था बैद्यनाथ के ashwagandharist के बारे में, तो बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला था कि सर आप Patanjali की जो दिव्य ashwagandharist आती है उसके ऊपर भी रिव्यू कीजिए, बताइए कि उसके क्या क्या फायदे होते हैं। तो देखिए दोस्तों आज हम लेके आए हैं Patanjali की ये दिव्य फार्मेसी की ashwagandharist, जो कि पुरुषों के लिए काफी फायदेमंद होती है, उनका वीर्य घाटा करती है, मर्दाना ताकत है तो वो भी बढ़ाती है। इसके अलावा मानसिक रोगों में भी फायदेमंद होती है, महिलाओं के लिए भी फायदेमंद होती है। ये एक जबरदस्त टॉनिक है, ओवरऑल आपकी बॉडी के लिए काफी फायदेमंद होती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में यहां पर हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं कि ये जो दिव्य फार्मेसी की ashwagandharist है उसकी प्राइस और पैकिंग क्या है, इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं, इसके फायदे क्या हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि डिफरेंट तरीके से जो रोग होते हैं, मानसिक रोग हैं, पुरुषों के रोग हैं या फिर महिलाओं के रोग हैं या फिर पेट से रिलेटेड रोग हैं, तो कौन-कौन से रोगों में आपको लेना चाहिए। इसके बाद हम बात करेंगे इसकी सेवन विधि क्या है और एंड में हम बात करेंगे कि इसके साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं इसकी प्राइस और पैकिंग पर। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं 450 एम एल की ये बोतल है जिसकी जो प्राइस है वो है 94। तो आप इसे किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर से ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसे चाहे तो ऑनलाइन भी ले सकते हैं, जिसकी जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं। तो देखिए यहाँ पर मेंशन है कि कौन-कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं। हालांकि पहले यहाँ पर मेंशन नहीं था कि कौन-कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं। तो यहाँ पर टैक्स बहुत छोटे हैं, तो चलिए मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूं कि इसमें कौन-कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं। तो देखिए इसमें डाला गया है ashwagandha, मुसली, मजीठ, हरितकी, हल्दी, दारू हल्दी, मुलेठी, रासना, विदारी, अर्जुन, मोथा, त्रिवृत, अनंत, सफेद चंदन, लाल चंदन, वासा, चित्रक, पानी, शहद, धातकी, सौंठ, काली मिर्च, पिपली, दालचीनी, छोटी इलायची, तेजपत्र, प्रियंगु, नागकेसर जैसी जो जड़ी बूटियां हैं वो इसमें डाली गई हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि इसके फायदे क्या-क्या होते हैं। देखिए यहाँ पर इसका डोज भी दिया गया है, इंडिकेशन भी दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूं कि दिव्य ashwagandharist के मेन फायदे कौन से होते हैं। ashwagandharist के सेवन से शरीर में बल और शक्ति देती है। ये कांति, भूख, वजन और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाती है। अगर आपको भूख कम लगती है जिसके कारण आपका वजन कम है तो ये भूख को भी बढ़ाएगी और आपका वजन भी बढ़ता है। इसके साथ साथ ये इम्यूनिटी को भी ये बूस्ट करती है। महिलाओं में अक्सर देखा जाता है कि डिलीवरी के बाद उनके शरीर में वीकनेस आ जाती है, कमजोरी आ जाती है, तो वो जो कमजोरी है वो दूर करने में फायदेमंद होती है। ये दिमाग की विकृति, कमजोरी या फिर थकावट है तो उसे भी ये दूर करने में मदद करती है। ये स्नायु में स्फूर्ति देती है, मसल्स को ये बिल्ड करने में मदद करती है, दिमाग को तरोताजा रखती है। इसके अलावा शरीर में जो सप्त तरह के धातु होते हैं, आप सभी को पता होगा कि सात तरह के धातु हैं, तो उन्हें ये पोषित करने में मदद करती है। इसका विशेष प्रभाव जो है वो प्रजनन अंगों पर होता है। ये पाचन को भी अच्छा रखती है। ये मस्तिष्क के रोगी जो हैं, जैसे कि दिमागी कमजोरी, स्ट्रेस, अवसाद आदि को कम करने में सहायक होती है। इसके अलावा ये शरीर के हर एक अंग को ताकत देती है। ये ओजवर्धक है, बलवर्धक है, वृष्य है, जीवनीय है और ये एक उत्तम रसायन होती है जो इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। ये एक ब्रेन का भी ज़बरदस्त टॉनिक है। अगर आपको ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उनमें भी ये फ़ायदेमंद होती है। ये उत्तम रसायन है, कामोदीपक है, फर्टिलिटी बढ़ाने वाला है। ये तंत्रिका कमजोरी, बेहोशी, चक्कर आना या फिर अनिद्रा यानी कि इंसोम्निया जैसी प्रॉब्लम है तो उसे भी ये दूर करने में मदद करती है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं अलग-अलग जो रोग होते हैं, जैसे कि मानसिक विकार, पुरुषों के रोग, पाचन के रोग तथा अन्य जो रोग हैं उसमें किस तरीके से ये फायदेमंद होती है। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं मानसिक विकार के बारे में। तो देखिए, अगर आपको मानसिक दुर्बलता है यानी कि मेंटल डेबिलिटी है, याददाश्त में कमी है, उन्माद है, मनोविकृति या फिर दुर्बलता है, बेहोशी या फिर मिर्गी है, तनाव है, अवसाद है, अनिद्रा है, तो उसमें ये काफ़ी फायदेमंद होती है। पुरुषों के जो रोग होते हैं जैसे कि स्तंभन दोष, अल्प शुक्राणुता, नामर्दी या फिर जिन लोगों का वीर्य पतला है या फिर वीर्य की कमी है तो उसमें ये फायदेमंद होती है। पाचन के जो रोग होते हैं जैसे कि पाचन की कमजोरी है या फिर बवासीर है, पायस है, तो उनमें भी ये फायदेमंद होती है। इसके अलावा जो अन्य रोग हैं जैसे कि शारीरिक दुर्बलता, तंत्रिका तंत्र की दुर्बलता, वात रोग, आमवात, कम रोग प्रतिरोधक क्षमता है या फिर हिस्टेरिया है, तो उनमें भी ये काफ़ी फायदेमंद होती है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं इसके सेवन विधि की। तो देखिए, अगर आपकी जो उम्र है वो 18 से कम है तब आप इसे 10 एम एल ले सकते हैं। 18 प्लस वाले जो लोग हैं वो 20 एम एल ले सकते हैं। दवा को पानी की बराबर मात्रा के साथ मिलाकर लेना चाहिए। इसे सुबह नाश्ते के बाद और रात्रि के भोजन के बाद आप ले सकते हैं। इसे भोजन के 30 मिनट बाद लेना है और दिन में आप दो बार ले सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में या फिर इसके दुष्प्रभाव के बारे में, तो ज़्यादा सेवन से इससे आपको एसिडिटी हो सकती है, सीने में जलन भी हो सकता है, गैस की समस्या भी हो सकती है या फिर मुंह में छाला भी हो सकता है। लेकिन ये उन लोगों को होता है जो ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करते हैं। अगर आपको ऐसा होता है तब आपको इसका सेवन कम कर देना चाहिए।